दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे जो नेक्स्ट मैच होने वाला है E C S T ten series का N F C C versus N C T के दरमियान में। दोस्तों इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे कि एन एफ सी सी और एन सी टी के टीम ने अभी तक इस सीरीज के कितने मैचेस खेले हैं, कितने मैचेस विन करा है, कितने मैचेस लॉस करते हुए आ रहे हैं दोस्तों, और इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से खिलाड़ी लगातार ओपन करते हुए नजर आ रहे हैं, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पर खेलते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि कौन से बॉलर यहाँ पे आपको कंप्लीट चार ओवर यहाँ पे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे और कौन से बॉलर यहाँ पे दोस्तों एक ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। कुछ ऐसे भी खिलाड़ी आपके यहाँ पे टीम में देखने को मिलेगा जो वन ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे इस मैच में। और दोस्तों जो कंप्लीट दो ओवर बॉलिंग करेंगे, डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, आज टारगेट करेंगे उन बॉलरों को अपनी टीम में ट्राई करने के लिए। तो दोस्तों सारे खिलाड़ियों का इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए किसको ट्राई करना चाहिए, किसको यहाँ पे हेड टू हेड में ले सकते हैं, किसको आप स्मॉल लीग में ले सकते हैं और किसे आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आप इस मैच में एक बेहतरीन टीम तैयार करना चाहते हैं दोस्तों तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच से रिलेटेड आपको सारे इंपॉर्टेंट जानकारी मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों कि चैनल पे अगर आप नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर आप क्लिक कर दें। फिर यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है, बेल आइकन पे क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको आप सेलेक्ट कर लेना। देखो इससे क्या होगा कि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर स्टेट्स पसंद आते हैं तो वीडियो को एक लाइक करके हमें मोटिवेट भी जरूर करना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। यहाँ पे आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना दोस्तों तो अट्ठाईस हज़ार से भी अधिक यूजर ने ज्वाइन कर लिया है। दोस्तों अगर आप फाइनल टीम पाना चाहते हैं लाइनअप आने के बाद, देखो मैं इस वीडियो के अंदर सारे खिलाड़ियों का जानकारी दूंगा और साथ ही साथ एक टीम तैयार करेंगे जो ऑलमोस्ट फाइनल टीम रहेगा। फिर भी अगर कोई भी चेंजेस होता है एक से दो खिलाड़ी लाइनअप आने के बाद, तो वही टीम आपको अपडेट करके यहाँ पे बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मिल जाएगा, तो जल्दी से क्लिक करके ज्वाइन कर लो। बाकी चलिए दोस्तों हम लोग इसके यहाँ पे इस दोनों ही टीमों के स्टेट्स की ओर बढ़ते हैं। शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले एनएफसीसी के टीम से, जो अभी तक इस सीरीज के बारह मैचेस खेल चुके हैं और इसमें से तीन मैचेस विन करा है और नौ मैचेस लॉस करते हुए आए हैं। दोस्तों काफ़ी वीक टीम है ये, आप यहाँ पे पहले ही ध्यान रखना कि एनएफसीसी की जो टीम है इस टीम से अगर आप चाहें तो जितना भी कम खिलाड़ी को लें उतना ही ज़्यादा बेटर रहेगा। लेकिन एनसीटी की टीम की बात करोगे ना तो दोस्तों इस टीम ने काफ़ी बढ़िया मैचेस जीते हैं। आप देख सकते हैं दस यहाँ पे सोलह मैचेस खेले हैं जिसमें से दस मैचेस विन करा है और छः मैचेस लॉस करते हुए आए हैं। तो मेरे हिसाब से देखो तो एनसीटी के अगर आप यहाँ पे सात खिलाड़ी को आज ट्राई करते हैं अपनी टीम में तो ये ज़्यादा परफेक्ट रहेगा। बाकी बात करेंगे जो ओपन करते हुए नजर आए अलवी चौधरी, जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच में ओपन करते हुए फ्लॉप रहे थे, दूसरे मैच में पांच रन पे भेजा गया, फिर चौदह रन, फिर यहाँ पे कई मैचेस में फ्लॉप रहने के बाद अगर पूरी सीरीज का अगर टोटल स्कोर देखा जाए तो तैंतालीस रन बना के एक विकेट निकाले हैं। दोस्तों ये बॉलिंग आपको ना के बराबर करते हुए दिखेंगे। अगर आप इस मैच में अगर इनको ड्रॉप करते हैं तो कर सकते हो।
बाकी कमरुल की बात करेंगे ना तो पहले मैच में ओपन करते हुए अट्ठारह रन बनाए थे, फिर चौबीस रन, फिर नौ रन, फिर यहाँ पे लगातार दो तीन मैच में फ्लॉप रहा है और पूरी सीरीज में इसी तरह देखोगे तो एट्टी रन बनाए हैं। वहीं परवेज मियाँ की बात करेंगे दोस्तों तो पहले मैच में थर्टी सेवन रन बनाए थे दोस्तों, फिर यहाँ पे दस रन बनाए हैं, फिर यहाँ पे देख सकते हैं छः रन बनाए दोस्तों। और कई मैचेस में देखोगे तो यहाँ पे बड़े काफ़ी बढ़िया खेले दोस्तों, काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पे मैचेस भी काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पे शॉट्स भी लगाए कई मैचेस में अगर आप देखोगे तो। यही कारण है अगर पूरी सीरीज का अगर इनका स्कोर देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया है, वन थर्टी नाइन रन है और पाँच विकेट भी निकाले हैं। तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए आपको दिख जाएंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे अब्दुल्ला के बारे में तो पहले मैच में फर्स्ट राउंड पर बल्लेबाजी करते हुए तेईस रन बनाए थे, कोई विकेट इसमें नहीं मिला है। फिर तीन रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। फिर थर्टी थ्री रन बना के एक विकेट निकाले, फिर फ्लॉप रहे थे, फिर सिक्सटी एट रन बनाए थे, फिर फ्लॉप रहे, फिर अठारह रन बना के दो विकेट। इसी प्रकार अगर आप देखोगे दोस्तों इनका स्टेट्स पूरी सीरीज में दो सौ उन्नीस रन बनाए और तीन विकेट निकाले। दोस्तों ये मुझे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी लग रहा है दोस्तों, जो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए दिख जाएंगे। मेरे हिसाब से देखो दोस्तों इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हो, जो काफ़ी बढ़िया अभी तक इस सीरीज में बॉलिंग और यहाँ पे बैटिंग करते हुए दिखे हैं। दोस्तों बात करेंगे मनिरुल इस्लाम के बारे में तो इन्होंने टोटल सत्ताईस रन बना के छः विकेट निकाले हैं। टीम का सेकेंड उनका बल्लेबाज है। इनको बल्लेबाजी से कुछ खास उम्मीद मत रखना, लेकिन आप बॉलिंग आपको करते हुए दिख जाएंगे, एज ए बॉलर आप ले सकते हो। बाकी अबुल की बात करेंगे तो पहले मैच में दो रन बना के एक विकेट निकाले हैं, फिर फ्लॉप रहा था, फिर इक्कीस रन बनाए, इनको ड्रॉप करेंगे, इनके खेलने के भी काफ़ी चांसेस कम रहेगा। मुन्ना रहमान की बात करेंगे तो पूरी सीरीज में अट्ठानवे रन बना के तीन विकेट निकाले हैं। टीम का थर्ड डाउन का बल्लेबाज है और देख सकते हैं अभी तक पूरी सीरीज में देखोगे दोस्तों तो बल्लेबाजी तो हालांकि एवरेज का खिलाड़ी है, लेकिन दो बार कंफर्म गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। यही कारण है कि कहीं ना कहीं एक अच्छा विकल्प रहेगा। बाकी दोस्तों अगर इनके बारे में देखा जाए तो चार नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए एक सौ बीस रन उन्होंने बनाए हैं। इनको अगर अपने टीम में ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, जो एक अच्छे गेंदबाज करते हुए यहाँ पे एक अच्छे बल्लेबाजी करते हुए देखेंगे, जो काफ़ी बढ़िया स्कोर इन्होंने करा है। बाकी नौरी चौधरी की बात करें, इनका स्टेट्स मुझे कुछ खास नहीं लग रहा है, इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे। सौरभ अहमद की बात करेंगे दोस्तों तो इन्होंने देख सकते हैं पहले मैच में एक विकेट फिर एक विकेट कंटिन्यू इनको विकेट मिला है और कई मैचेस में फ्लॉप भी रहे हैं। अगर आप इनको लेना चाहते हैं ले सकते हैं, जो एक ओवर तक आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। बाकी नीम खान की बात करेंगे तो कई मैचेस में बंदा फ्लॉप रहे, टोटल देखोगे पूरी सीरीज में तो इन्होंने पाँच विकेट निकाले अभी तक, दो बार तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इनको ड्रॉप करेंगे, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं है। वहीं सैकत अल अमीन की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे पहले मैच में एक विकेट फिर तीन विकेट फिर यहाँ पे कई मैचेस में फ्लॉप रहने के बाद देखोगे तो एक ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखे, इनको ड्रॉप करेंगे। वहीं कमरन अहमद की बात करेंगे तो सिक्सटी थ्री रन बना के तीन विकेट निकाले हैं, पहले मैच में फ्लॉप, दूसरे मैच में एक विकेट निकाले हैं और कई मैचेस में देखोगे तो ये बंदा फ्लॉप रहा है, तो इस वजह से मैं इनको फिलहाल ड्रॉप करूंगा। बाकी दोस्तों ये जो लास्ट जो खिलाड़ी देख रहे हैं इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं, इन्होंने दो मैचेस खेलते हुए दिखे हैं। पहले मैच में फ्लॉप रहा, फिर दो रन बना के तीन विकेट निकाले हैं। एक से दो बार आपको गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। हालांकि दो ही मैचेस खेले हैं लेकिन परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया दिया है। अगर इस मैच में खेलेंगे तो याद रखना आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों ये स्टेट्स यहाँ पे N F C के टीम के, जो कि अभी तक इस सीरीज के दोस्तों बारह मैचेस खेले हैं। लेकिन एनसीटी की जो टीम है दोस्तों काफ़ी एक्सपीरियंस वाले इनके खिलाड़ी है, काफ़ी बड़े बड़े मैचेस यहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े शॉट्स लगाए हैं और अभी तक देखोगे तो मैक्सिमम मैचेस जीतते हुए आ रहे हैं इस सीरीज में। यहाँ पे जो आपको ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों, जो टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे, पहले जानते हैं यहाँ पे शेखावत हसन के बारे में, जो पूरी सीरीज में अभी तक एक सौ आठ रन उन्होंने स्कोर करा है दोस्तों। पहले मैच में फ्लॉप, कई मैचेस फ्लॉप रहने के बाद पूरी सीरीज में एक सौ आठ रन यहाँ पे बना पाए हैं। टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, पूरे टूर्नामेंट का स्कोर आप देख सकते हैं, कितने मैचेस में कितने स्कोर करा है सारे आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों जो फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए दिखे दबीद अली, जो कि पहले मैच में तेरह रन, फिर चौदह रन, फिर सत्ताईस रन, फिर यहाँ पे कई मैच में फ्लॉप रहने के बाद पूरी सीरीज में अभी तक इन्होंने भी एक सौ पैंतीस रन स्कोर करा है। वहीं रसूल हसन की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे पहले मैच में एक विकेट, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहे थे, फिर यहाँ पे लगातार मैच में फ्लॉप रहे हैं, देख सकते हैं दोस्तों। और इसी प्रकार देखोगे तो सिक्सटी थ्री रन बना के एक विकेट निकाले हैं और दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। पूरी सीरीज की बात करेंगे ना तो वन थर्टी सेवन रन बना के एक विकेट निकाले हैं दोस्तों। तो कहीं नहीं कहीं एक अच्छा विकल्प रहेगा, आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बाकी इनको ड्रॉप करेंगे, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं, इनके बारे में मैंने पहले बताया, टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे। वहीं बात करेंगे अनवर हसन के बारे में, तो दोस्तों टोटल अभी तक इस सीरीज में अस्सी रन बना के ग्यारह विकेट निकाले हैं। ये बहुत अच्छा विकल्प रहेगा, जो दो बार आपको तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। टीम का मिडल ऑर्डर का बैट्समैन है, लेकिन बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए दिख रहे हैं, तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। मेरे हिसाब से ये काफ़ी बेटर रहेगा। बाकी बात करेंगे फतेह जमान के बारे में, तो दोस्तों अभी तक पूरी सीरीज में एक सौ चौरासी रन बनाए, चौदह विकेट निकाले दोस्तों। ये बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे। मेरे हिसाब से देखो तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए इनको ट्राई कर सकते हो। रीजन यही है कि दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख रहे हैं, देख सकते हैं। और पूरे टूर्नामेंट में देखोगे तो अच्छे खासे बल्लेबाजी भी किया, चौदह विकेट निकालना आसान नहीं होता है, बहुत अच्छे खासे बॉलिंग कराया दोस्तों इन्होंने। बाकी इनसे अगर कंपेयर किया जाए फैजल मियाँ का, जो अभी तक सात विकेट निकाले, अठहत्तर रन स्कोर कराया, दो ओवर तक ये भी गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। पूरे टूर्नामेंट का स्कोर आपके सामने है। वहीं रोमन की बात करेंगे ना तो इन्होंने बल्लेबाजी बहुत ही शानदार किया, दो सौ सत्तर रन बनाए, चार विकेट निकाले हैं। बॉलिंग ये आपको कम से कम आपको एक ओवर तक करते हुए दिखेंगे। बाकी के अगर देखोगे तो कई मैचेस में दो ओवर भी किया है, तो ये कंफर्म नहीं रहता है दोस्तों, मैचेस के बेसिस पे भी थोड़ा बहुत चेंजेस होते रहता है। बाकी बिलाल हसन की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे दो ओवर तक ये गेंदबाजी कर रहे हैं और एक सौ छब्बीस रन बना के आठ विकेट निकाले हैं, देख सकते हैं पूरी सीरीज का स्टार्ट यहाँ पे सारे खिलाड़ियों का स्टेट्स यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर के साथ खेले हैं। आप यहाँ पे पॉज करके भी देख सकते हैं अगर आप यहाँ पे थोड़ा डिटेल्स में देखना चाहते हैं। बाकी यहाँ पे बात करेंगे टोमल के बारे में, तो दोस्तों अभी तक पूरी सीरीज की बात करोगे ना तो इन्होंने पांच रन बनाए मात्र, लेकिन बारह विकेट निकाले, दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे। एज ए बॉलर आप जरूर ट्राई करना, जो गेंदबाजी आपको कंप्लीट ओवर करते हुए दिख जाएंगे। बाकी जैद हसन की बात करेंगे तो पहले मैच में ओपन करते हुए बंदा फ्लॉप रहा है, फिर लगातार मैच में फ्लॉप रहे हैं दोस्तों। और पूरे सीरीज की बात करोगे तो अट्ठाईस रन बना के तीन विकेट निकाले, काफ़ी कम इनका स्टेट्स, इनको ड्रॉप करेंगे, कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। नीरज तिवारी की बात करेंगे दोस्तों तो पहले मैच में देखोगे तो यहाँ पे बाईस रन बना के एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर फ्लॉप रहे थे। इसी प्रकार पूरी सीरीज की बात करेंगे तो थर्टी नाइन रन बना के पाँच विकेट निकाले हैं। लास्ट जो यहाँ पे खिलाड़ी है जितने भी मैं ड्रॉप करूंगा क्योंकि कुछ खास स्टेट्स रहा नहीं है, चार से पाँच खिलाड़ी जो एक ही दो मैचेस खेलते हुए दिखे हैं। तो दोस्तों ये था पूरी जानकारी सारे खिलाड़ियों का स्टेट्स बैटिंग ऑर्डर के साथ, जो कि अभी तक इस सीरीज के जितने भी मैचेस खेले थे। बाकी उम्मीद करते हैं दोस्तों कि इस वीडियो से दोनों ही टीमों के जितने भी खिलाड़ी खेले थे सारे खिलाड़ियों का इन्फॉर्मेशन से आपको काफ़ी कुछ हेल्प मिला होगा। तो एक लाइक करके हमारा मोटिवेशन जरूर बढ़ाना। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। एनसीटी की टीम की तरफ से ये टीम के टॉप पे बल्लेबाजी कर रहे हैं। देखो विकेट कीपर में देखोगे ना कुछ खास स्टेट्स है नहीं किसी का, तो यहाँ पे उसी को खिलाड़ी उसी खिलाड़ी को ट्राई करेंगे जो टॉप पे ऑलमोस्ट आपको बल्लेबाजी कम से कम करते हुए दिखेंगे, तो इनको ट्राई कर रहे हैं दोस्तों। बाकी बैटिंग की बात करेंगे तो मैंने तीन बैट्समैन को लिया हुआ है, जिसमें से अगर आप जीएल में कैप्टन बना सकते हैं तो इनको अपने टीम में ले सकते हो। अगर अपने अपने जीएल की टीम क्रिएट करना चाहते हैं तो एक टीम में कैप्टन जरूर ट्राई करना। बाकी एम रहमान को लेते हुए चल रहा है, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला दोस्तों। बाकी अगर आप देखोगे nfcc की टीम की तरफ से ये हाई इंपॉर्टेंट रहेगा, मेरे हिसाब से इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। आज काफी बढ़िया यहाँ पे बल्लेबाजी करते हुए अभी तक दिख सकते हैं दोस्तों। अभी तक इस सीरीज में खेले भी है, इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूँ। बाकी का ऑप्शन है भी नहीं कुछ खास, इस वजह से इनको ले रहे हैं। बाकी बात करेंगे ऑलराउंडर के बारे में, तो मैंने चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है, जिसमें तस्मीन की बात करेंगे तो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। आई जमन, देखो ये कैप्टनसी के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, मैंने आपको स्टेट्स बताते वक्त बताया है। जो बॉलिंग आपको कंफर्म दो बार करते हुए दिखेंगे और बल्लेबाजी भी टॉप करते हुए नजर आएंगे। बाकी पीमिया को ट्राई करते हुए चलेंगे और आर हसन को ले रहे हैं दोस्तों। अगर यहाँ पे आप चेंज करना चाहते हैं तो ए हुसैन के साथ भी जा सकते हो, हालांकि लास्ट में कुछ मैच में फ्लॉप रहा है, इस वजह से मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों बॉलिंग की बात करेंगे तो मैंने तीन बॉलर को लिया हुआ है। ऐप में आपको कंप्लीट दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, टीम के मेन गेंदबाज है। एनसीटी के टीम की तरफ से इनको भी ट्राई करेंगे, जो ये भी टीम का टीम के आपको पूरे दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी दोस्तों एस एल एम एन की बात करेंगे तो ये भी एन एफ सी, यहाँ पे nfcc की टीम की तरफ से ये भी आपको गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, तो इनको भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी दोस्तों अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने कैप्टनसी के लिए इनको ट्राई किया हुआ है, वाइस कैप्टनसी के लिए इनके साथ जा रहा हूँ। आपके पास चॉइस है, जैसे मैंने आपको कहा था अगर आप चाहें तो इनको भी कैप्टनसी के लिए ले सकते हैं। तो फिलहाल इस टीम को आप सेव करके रख लो। यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस होता है ना तो मैं फाइनल टीम आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में भी मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।